आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
A farmer sows bean in his field after harvesting a crop of wheat. The agricultural practice he is following is. पूछा गया है यहाँ पे कि जो फार्मर है वो वीट को हार्वेस्ट करने के बाद उसी फील्ड में beans को लगा रहा है, तो ये कौन सा प्रैक्टिस वो कर रहा है वो हमें बताना है। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पे कौन कौन से प्रैक्टिसेस गिवन है और उसके पहले हम डिस्कस करते हैं कि क्या प्रैक्टिस ये कर रहा है। तो बेसिकली अगर हम लोग वीट प्लांट को देखें तो वीट ऐसा प्लांट है जिसको नाइट्रोजन जो है वो बहुत ज़्यादा ही नेसेसरी होता है और इतना ज़्यादा नेसेसरी होता है नाइट्रोजन कि जो सॉयल होता है जिसमें वीट ग्रोन होता है कि उस सॉयल का नाइट्रोजन जो है वो सारा ले लेते हैं, जिसकी वजह से सॉयल का नाइट्रोजन एकदम से डिक्रीज हो जाता है। और नेक्स्ट सीजन में यहाँ पे, यहाँ पे जो beans प्रोड्यूस किया जा रहा है ये beans हमारे लेगुमिनस प्लांट में आते हैं और लेगुमिनस प्लांट हमें पता है कि ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके रूट्स में नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियाज पाए जाते हैं और ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियाज क्या करते हैं कि लेग्यूमिनस रूट में रह के एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं और उस नाइट्रोजन को फिक्स करके वो प्लांट्स और सॉइल तक वापस लाते हैं, जिससे क्या होता है कि सॉइल का नाइट्रोजन जो है वो फिर से इंक्रीज किया हुआ पाया जाता है। तो ये बेसिकली ऐसा सिचुएशन है या फिर ऐसा हार्वेस्टिंग है जिसको हम लोग क्रॉप रोटेशन के नाम से जानते हैं, जहाँ पे क्या होता है कि एक सीजन में अगर एक क्रॉप को ग्रो कराया जाता है तो नेक्स्ट सीजन में दूसरा क्रॉप ग्रो कराया जाता है, ताकि जो सॉइल का न्यूट्रिएंट लॉस हुआ है due to the first harvesting उसका न्यूट्रिएंट जो है वो फिर से बैक पा सके और सॉइल जो है वो बहुत ही ज़्यादा वायबल और फर्टाइल बने रह सके। तो ऐसे ट्रीटमेंट जो कि यहाँ पे फार्मर कर रहा है उसको हम लोग क्रॉप रोटेशन बोलते हैं, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन ही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी अगर देखा जाए तो नेक्स्ट मल्टीपल क्रॉपिंग बोला गया है। ये एक ऐसा टेक्निक होता है जहाँ पे एक ही पीस ऑफ लैंड में बहुत सारे प्लांट्स को, क्रॉप्स को ग्रो कराया जाता है। जैसे यहाँ पे वन काइंड ऑफ क्रॉप अगर ग्रो कराया जा रहा है तो उसके साइड में दूसरे टाइप के क्रॉप्स जो हैं वो ग्रो कराए जाते हैं और इसी तरीके से शफलिंग वे में नेक्स्ट पार्ट में फिर से तीसरे क्रॉप को भी ग्रो कराया जा सकता है। और इसी टेक्निक को हम लोग क्या कहते हैं, तो इसी को हम लोग मल्टीपल हार्वेस्टिंग या फिर क्रॉपिंग के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है फील्ड फैलो। और फील्ड फैलो का बात करें तो ये एक ऐसा टेक्निक होता है जिसमें लैंड जो है वो कुछ सीजन के लिए अनकल्टीवेटेड छोड़ा जाता है और यहाँ पे अनकल्टीवेटेड लैंड को इसी वजह से छोड़ा जाता है ताकि जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी है सॉइल का या फिर सॉइल का जो, अ, फर्टिलिटी है वो वापस मिल सके और इसी को हम लोग फील्ड फैलो के नाम से जानते हैं।
वहीं पे मिक्स्ड क्रॉपिंग जो है वो इसी तरीके से होता है जहाँ पे बहुत सारे क्रॉप्स एक साथ लगाए जाते हैं। तो इसीलिए जो हमारा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करेक्ट है वो हो जाएगा क्रॉप रोटेशन और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।